हेलो एंड वेल्कम फ्रेंड्स मैं हूँ महेंदर और आप देख रहें स्पाइटेक माही फ्रेंड्स आमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि सभी आने वाली वीडियोस को नोटिफिकेशन्स आपको मिलती हूँ इस सेग्मेंट का हमारा जो पहला लाप्टॉप है वो है एसर स्विच एस डवलो वन वन जिरो वन सीटी इसमें आपको 10.1 इंचेज इंटल इंटिग्रेटेड एच्टी 400 ग्राफिक्स की आपको स्क्रीन मिल जाती है प्रोसेसर की बात करें तो 1.44 GHz इंटल आटम प्रोसेसर आपको मिल जाएगा 2GB DDR3 RAM मिल जाती है 32GB hard drive आपको मिल जाएगी Windows 10 operating system इसमें installed है बैटरी की बात करें तो 15,000 MHz किसमें आपको बैटरी मिल जाएगी प्राइस रेंज बहुत ही जाद है इसकी चीप है दोस्तों यह 12490 में आपको अफलेबल हो जाएगा वेड़ में भी काफी लाइट है यह 1.10 kg का है अगर आपको यह लापटॉप चाहिए गाइस तो मैं इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको डाल दे रहा हूँ आप वहाँ से इसको चेक कर सकते हैं इस प्राइस रेंज में यह काफी अच्छा लापटॉप है इस सेग्मेंट का हमारा जो सकेंड नमबर पर लापटॉप है वो है एसस वीवो बुक E402 इसमें आपको 14 इंच की स्क्रीन मिल जाती है 1366-760P HD आपको डिस्प्लेय मिल जाता है 2.4 GHz इंटल डूर कोल सेलरॉन M3350 प्रोसेसर आपको मिल जाएगा 2 GB आपको इसमें रैम मिल जाती है 32 GB आपको इसमें हार्ट ड्राइब मिल जाती जिसको आप एक्सपैंड करके 1 GB तक अगर आपको यह लाप्टाप चाहिए तो मैं इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिश्ट बॉक्स में डाल दे रहा हूं आप वहां से इसको चेक कर सकते हैं इस सिग्मेंट का जो लास्ट लाप्टाप है वो है आई बॉल कॉंबुक एक्सेलेंस OSD इसमें आपको 11.6 इंचिस की राम मिल जाती है 32GB इन बिल्ड इस्टोरेज आपको मिल जाता है जिसको आप एक्स्पैंड करके 64GB तक कर सकते हैं इसमें आपको विंडोस 10 मिलता है बैटरी स्की 10,000 mAh की है तो काफी एफेक्टिव प्राइस रेंज है इस लाप्टाप के अगर आपको यह लाप्टाप चा झाल